कॉंग्रस के पूर्वध्यक्ष अशोक तवर अपने जनम दिन पर नई पाठी बनाएंगे या नहीं इस सभी अटकलों पर फिलाल विराम लग गया है रविवार को करनाल में अपने 44 वे जनम दिन पर तवर ने पाठी बनाने का कोई एलान नहीं किया उन्हेंने कहा कि हरियाना में तीसरे विकल्प के रूप में काम करेंगे जनता तीसरे विकल्प को तलाश रही है रविवार को करनाल के सेक्टर बारा हुडा ग्राउंड में पूर्व कॉंगरस अध्यक्ष अशोक तवर ने अपना 44 वाज जनम दिन समर्थ को के साथ मिल कर स्वाभिमान रैली दीवस के रूप में मनाया इस मोके पर 44 किलो का केक काटा गया इस दोरान यहां तवर के साथ उनकी पतनी आवंतिका तवर और संत समाज के लोग नजर आए उन्हें कहा कि यह सब साथी संगर्ष से निकली हुए है इनी के साथ मिलकर हम आगे काम करेंगे हाला कि तवर नई पाटी या फिर किसी राजनितिक पाटी के साथ जाने पर मना करते नजर आए उन्होंने कहा कि अभी ऐसा खुछ नहीं है अभी सिर्फ मिलकर जनता की उस समय हमने सडकों पर आकर लोगों की लडाई लड़ी थी अब कोंग्रेस ऐसी और रजाई में बैठी है उन्होंने कहा कि अब हर्याना में विपक्ष हम है तवर ने कहा कि विपक्ष का काम हम करेंगे वहीं उन्होंने कहा कि देश में युवाओं को नोक्री नहीं मिल रह किसान आत्म हत्या कर रही हैं जिसकी जिम्मेदारी बिजेपी वह कॉंग्रेस है उन्होंने 70-72 सालों से कुछ नहीं बद्रा उन्होंने कारेकरम में पहुंचे अपने साथियों से आगमी तीन वहीनों में नए संगठन की रणनीती तयार करने का अहवान किया है देखे समाचा अर्याना के अंदर विपक्ष यही साथी होंगे और देश के अंदर भी एक विकल्प मैं समझता हूं कि संगर्ष का विपक्ष का यह साथी मिलकर है अर्याश्पी के कई निता यहां पर पहुंच यह सब हमारे बड़े भाई हैं आशिरवाद देने के लिए पूर सांसद भ सब लोग आशिरवाद देने के लिए और इनका यहां पर आना आशिरवाद देना यह हमारे आगे की लड़ाई को मैं समझता हूं कि और मजबूती से लड़ने के लिए प्रेड़ना देगा वो सुष्चित करने की जिम्मेदारी हम सब लोगों की है और उसको हम पूरी कोरती को हमने वहन हैं पर देख लिए यह सारी एक से एक बढ़ करने हैं और इसले सारे बड़े स्वभी मानी साती हैं और इसलिación के विवेग और उनके अनुगों के अधार पर हमें सलाह देंगे जो मार्ख द श्रान करें ऑनमारी जनता पार्टी और कॉंग्रेस को लोग नकारने का काम करते हैं यही दिल्ली में आज अर्विंद केजरिवाल जी वहां तीसरी बार उन्हें मौका दिया है दिल्ली की जनता तो उनको बदाई भी है और जो नहीं कर सके पहले वह अब करके दिखाए और हर्याना में हम एक अच आपको क्या लगता है कि कॉंग्रेस सड़क पर आकर आम जनता की आवाज नहीं उठा पारी कॉंग्रेस में हम थे सड़क पर हैं का सड़क में हैं कॉंग्रेस aC में हैं ड्राइंग रूम में हैं रिजाई के अंधर आज इस कारेकरम के चकर में कुछ आरिकरम वो रखने की कोशिश करी हैंkas मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि आज देश के अंधर अगर सभिधान अगर महिलाओ को नौजवान को इसके अधिकार ने मिले, अगर किसान आज भी आतमत्या करने पर मजबूर है, गरीब आदमी नरकिये जीवन जीने पर मजबूर है, शिक्षा के अभाव में लोग जो है, मैं समस्ताओं की लाचार जीवन जी रहे हैं, इसके लिए कॉंग्रेस भारती जनता पाटी और वो तमाम पाटिया दोशी हैं जुनोंने पिछले सतर बहतर सालों में इस देश और प्रदेश के ऊपर राज किये हैं, शर आने वाले दिनों में BST के बैने जेबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं, इंक्रेडिबल मारिज पलेस, राजगराना, और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज